आज रात के ये है चाहते के अपिसोट में क्या कुछ खात सोने वाला है चलिए आपको बताते हैं कैसे प्रिशा और रुद्राक्ष एक दूसरे के पास आना तो चाहेंगे लेकिन साधी सिच्वेशन के चलते वो आ नहीं पाएंगे आज रात के अपिसोट की शुवात होती है अर्मान के साथ जो के रुद्र प्रिशा को गल्य लगता दे काफी जादा शौक्ट हो जाता है और वहां से चला जाता है प्रिशा रुद्र से कहती है कि तुम जाओ यहां से लेकिन रुद्र जाने से मना कर देता है और उसे अपनी कि कैसे वो प्रिशा से पहली बार मिला था कैसे रुद्र ने प्रिशा को अपने गले में जबरदस्ती गले लगाया हुआ था और कार में उस रात उसने क्या कुछ देखा था ये सब कुछ सोस कर अर्मान बार में बैठा बहुत ही जादा अपसेट होता है तब ही वो कहता है अ थोड़े टाइम के बाद वो डेटेक्टिब से पूअ कि पूछता है कि पृषा के एक्स हस्बन का नाम क्या है ठेक्टिव कहता है रोदराक्ष खुडाना पृषा का हस्बन था अर्मान को बहुत जादा शॉक पहुंशता है और वो कहता है कि लेकिन प्रिशा ने मुझ से जबाब मिल गया है दूसरी तरह दिखाया जाएगा कि प्रिशा अन्वी को ड्रेस देती है और कहती है कि तुम आज बहुत जारा खुब्सूरत लगोगी देवेका प्रिशा से कहती है और भावी हैस्टाइल मेकप का क्या होगा क्या वो लोग आ गए हैं मेकप आर्टेस्ट प्रिशा कहती है कि हाँ लेकिन तुम चिंता मत करो मैं हो ना तुमारे लिए तब यहां पर देवेका उसे हट करती हो कहती है कि आपके बिना तुम मैं अपनी लाइफ इमेजिन भी नहीं कर सकती पता नहीं आपके बिना मेरे जिन्दगी तो अधूरी है भावी ठैंकिस व् प्रिशा कहती है कि अच्छे थीक है अब रो मेड़ और वेंना की अई давно कॉल करती है लेकर अर्मार प्रिशा की प्रिजा का फून नहीं क्यों प्रिशा के लिए इतर रुद्राक्षा रती है और देविका से कहता है अपनी आखें बंद करो और तुम मुझे शादी से पहले नहीं देख सकती लेकिन यहाँ पर वो कहता है कि तुम्हें अपनी आखे नहीं खोड़ने हैं जब तक मैं न करूँ लेकिन यहाँ पर वो ऐसा करने से मना कर देती है प्रिशा उसे बहार ले जाती है रूम में और प्रिशा कहती है कि एक बात बताओ तुम यहां क्या करने आए हो तब ही वो एक जुलरी सेट देता है प्रिशा को और कहता है कि यह मा ने भी जाए वो चाती है कि तुम इससे पहनू देविका यहां पर एकसाइटमेंट से आती है और कहती है कि रुदर तुम यहां क्यों हो तब ही रुद्राक्ष कहता है कि यहां हमारी यहां पर एक ट्रेडिशन है कि फैमिली मेंबर को हमारी मां एक गिफ देती है लेकिन अभी वह लोग बेजी है तो इसलिए मुझे बेजा गया और वह कहता है प्रिशा से कि आप जूलरी जरूर पहनना देविका यहां पर प्र प्रिशा कुछ भी कर कि यह शादी तुम्हें रोकनी होगी वरना मैं देविका के साथ अपनी लाइफ इस्पेंड नहीं करना चाहता और मुझे पता है कि तुम भी मुझे देविका के साथ नहीं देख सकती और यहां पर हमारी अधुरी कहानी का टाइटल ट्रैक तुम जल्दी से हम सब तयार हो जाते हैं फिर अर्मान को ढूणने जाते हैं वहाँ बार स्टाफ जो होता है वो मैनेजर को इनफॉर्म करता है कि जो अर्मान सर हैं यह सुबह से पीते जा रही है पीते जा रही है यहां पर अर्मान कहता है कि अंकल मुझे और प्रिशा को केला छोड़ी जे मुझे इससे कुछ बात करनी है और प्रिशा को वहां से लेकर चला जाता है देवे का यहां पर अपने नोस रिंग पहन रही होती है लेकिन वो तूट जाती है और वो कहती है कि आरे भावी के रूम सुनकर काफी ज़्यादा शौक में रह जाती है यहीं हो जाएगा शुराद के एपिसोड का इंड जिसके बाद देखना होगा बहर इंट्वरस्टिंग के प्रिशा अर्मान को क्या जवाब देती है जिसके बाद अर्मान का क्या स्टेट आफ माइंड रहेगा यह देखना आप हमारे चैनल से आपको सब्सक्राइब जरूर करें साथ इस वीरे को लाइक शेयर करके हमें कॉमेंट करके बताना न भूलें कि आपको यह शो और हमारी अपडेट कैसी लग रही है